हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel M S twelfth institute में। आज का जो क्लास होने वाला है class twelve arts history subject का टॉप वीवीआई ऑब्जेक्टिव होने वाला है, जो कि 2024 फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जो भी स्टूडेंट अगर क्लास ट्वेल्व का फाइनल बोर्ड एग्जाम 2024 में देना चाहते हैं और वो आर्ट्स से और उनका हिस्ट्री सब्जेक्ट है तो वो इन तक जरूर देख लीजिएगा दोस्तों, ताकि आप लोग का जो है एक भी क्वेश्चन हिस्ट्री से नहीं छूटे, क्योंकि आप लोग के लिए जो है ए टू जेड यानी एन सी ई आर टी का आर्ट्स से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट है ए टू जेड का क्वेश्चन बना दिया गया है। ठीक है दोस्तों, आप लोग को आर्ट्स का भी जो है क्लासेस पर डे हर एक सब्जेक्ट का मिलने वाले हैं, तो इसीलिए जो भी स्टूडेंट अगर आर्ट्स से है तो वो अपने अपने दोस्तों को जरूर बोल दीजिएगा दोस्तों। और जो भी स्टूडेंट चैनल में न्यू आया है तो सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, हम लोग क्लास को शुरू करते हैं, देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए कि धौलावीरा किस राज्य में है? धौलावीरा जो है वो किस राज्य में स्थित है? क्या वो एक हरियाणा में है, या फिर उत्तर प्रदेश में है, या फिर गुजरात में है, या फिर डी में है पंजाब? राइट आंसर क्या होगा? तो आप लोग को बता दें कि धौलावीरा जो राज्य है, धौलावीरा जो है वो आपका गुजरात राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है। Right answer option number C. Next question दूसरा नंबर देखते हैं दोस्तों। दूसरा नंबर आपका क्या है कि पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं आता? जो पुरातत्व है उनके अंतर्गत जो है कौन एक नहीं आता? क्या वो साहित्य नहीं आता है, या फिर सिक्के नहीं आता है, या फिर अभिलेख नहीं आता है, या फिर डी में है भग्नावशेष? तो राइट आंसर बता दें कि पुरातत्व के अंतर्गत जो नहीं आता है वो आपका साहित्य नहीं आता है। ठीक है, याद रहेगा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तीसरा नंबर कि मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब होता है। तो मोहनजोदड़ो जो होता है उनका जो शाब्दिक मतलब होता है यानी अर्थ जो होता है वो क्या होता है? क्या वो मृतकों का टीला होता है, महान का टीला होता है, जीवत जीवितों का टीला होता है, फिर इनमें से कोई नहीं? तो राइट आंसर बता दें कि मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक मतलब होता है वो आपका जो है मृतकों का टीला होता है। क्या होता है दोस्तों? मृतकों का टीला मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है। Right answer option number A होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं चार नंबर कि भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का जो है पिता यानी फादर जो कहते हैं किसको कहते हैं? क्या वो लॉर्ड कर्जन को कहते हैं, अलेक्जेंडर कनिंघम को कहते हैं, दयाराम सहनी को कहते हैं, या फिर लॉर्ड डलहौजी को कहते हैं? तो राइट आंसर बता दें कि भारतीय पुरातत्व का जो पिता कहा गया है वो आपका अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा गया है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फाइव नंबर कि सिंधु सभ्यता को किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? सिंधु सभ्यता को जो है किस श्रेणी के अंतर्गत रखते हैं? क्या ऐतिहासिक काल में, आद्य ऐतिहासिक काल में, पूर्व ऐतिहासिक काल में, या फिर डी में इनमें से कोई नहीं? तो राइट आंसर क्या होगा? जो सिंधु सभ्यता है वो जो है सिंधु नदी के निकट यानी मौजूद है वो जो श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है, तो वो किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? तो आप लोग को बता दें कि आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत रखा गया है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर कि राखाल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? देखिए राखाल दास बनर्जी को जब यानी मोहनजोदड़ो के अवशेष जो मिले थे वो किस वर्ष मिले थे? क्या 1920 में, 21 में, या फिर 22 में, या फिर 23 में? तो राइट आंसर बता दें कि राखाल दास बनर्जी को जब मोहन मोहनजोदड़ो के अवशेष मिले थे तो वो आपका 1922 में मिले थे। कब मिले थे दोस्तों? 1922 में, 1922 में मिले थे। Right answer option number C 1922 में राखाल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का अवशेष मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question seven number, Sindhu घाटी सभ्यता में विशाल स्नानाघर स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? देखिए सिंधु घाटी जो सभ्यता है उसमें जो है विशाल यानी विशाल जो स्नानागार हुआ है उनका अवशेष जो है कहाँ से प्राप्त हुए? क्या वो हड़प्पा से हुए थे, मोहनजोदड़ो से हुए थे, या फिर आपका ऑप्शन सी में देख लीजिए कलिंग कालीबंगन है और डी में है लोथल। तो आप लोग को पता होगा कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो विशाल स्नानागार के अवशेष मिले थे वो मोहनजोदड़ो से मिले थे। राइट आंसर क्या होगा? Mohenjodaro. Right answer option number B. Next question eight number, Harappa सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो आप लोग को बता दें कि हड़प्पा सभ्यता जो है वो कांस्य युग की सभ्यता है। ठीक है दोस्तों, याद रहेगा हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो वो आपका कांस्य युग की सभ्यता है। Right answer option number D होगा। अच्छे से देख लीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है आपका यानी पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, यानी ये क्वेश्चन आपका शायद 2022 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो वो आपका कांस्य युग की सभ्यता है। Right answer option number D. Next question, Harappa सभ्यता का सबसे बड़ा नगर, जो हड़प्पा सभ्यता हुए थे उसमें जो सबसे बड़ा नगर थे तो वो आपका कौन था? तो वो आपका मोहनजोदड़ो था। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। याद रहेगा दोस्तों, जो भी स्टूडेंट को आंसर पता है आंसर देते रहे, नहीं पता है आप लोग जो है यानी क्वेश्चन पर फोकस रहें, फोकस करें। ठीक है दोस्तों, दस नंबर देखें कि सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था। को यानी सिंधु घाटी निवासी जो थे उसको जो किस धातु का ज्ञान नहीं था, यानी नॉलेज नहीं था। क्या वो सोना धातु का, चांदी धातु का, लोहा धातु का या फिर तांबा का? तो राइट आंसर बता दें कि सिंधु घाटी में जितने भी निवासी लोग थे तो उसको जो है ना लोहे के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं था। ठीक है, याद रहेगा। Right answer option number C. Next question देखते हैं ग्यारह नंबर, कालीबंगन स्थित है। तो कालीबंगन जो स्थित है वो कहाँ स्थित है? सिंध में, पंजाब में या फिर राजस्थान में, डी में, बंगाल में। तो राइट आंसर बता दें कि कालीबंगन जो स्थित है वो आपका राजस्थान में स्थित है। कहाँ पर? कालीबंगन कहाँ स्थित है? राजस्थान में। याद रहेगा, right answer option number C. Next question देखते हैं बारह नंबर, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद कर लीजिएगा। हड़प्पा सभ्यता यानी हड़प्पा जो गांव है, विलेज है, वो जो है आपका किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो आपका जो है यानी रावी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, याद रहेगा। सिंधु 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 घाटी सभ्यता जो है वो आपका सिंधु नदी के किनारे स्थित है, लेकिन जो हड़प्पा सभ्यता है वो आपका रावी नदी के किनारे स्थित है। तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, याद रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? तेरह नंबर, लोथल स्थित है, लोथल इज प्रेजेंट, लोथल जो है स्थित है किसमें? गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, राजस्थान में या फिर पंजाब में। तो ये ये जो है क्वेश्चन हर स्टूडेंट को पता होगा कि लोथल जो स्थित है वो आपका गुजरात में स्थित है, इन गुजरात। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, चौदह नंबर क्या है कि सिंधु घाटी सभ्यता में मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप कहाँ से मिला है? देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में जो मिट्टी से मिट्टी से बने जो हल है, मिट्टी से बने जो हल है ना, उसका जो प्रतिरूप मिले मिले थे तो कहाँ से मिले थे? प्रतिरूप क्या मतलब हूबहू जो मिले थे वो कहाँ से? हड़प्पा से या फिर मोहनजोदड़ो से या फिर ऑप्शन सी में रोपड़, डी में बनवाली, तो कहाँ से मिले थे? तो राइट आंसर बता दें कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो मिट्टी से बने हल का प्रतिरूप मिले थे तो वो आपका जो है यानी आपका कहाँ से मिले थे? तो इसका राइट आंसर जो होगा बनवाली होगा। कहाँ होगा? बनवाली, यानी बनवाली में जो है उस हल का मिट्टी से बने हल का यानी प्रतिरूप मिले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर कि हड़प्पा सभ्यता का नगर था, हड़प्पा सभ्यता का नगर जो था कितने स्तर में था, कितने लेयर में था, कितने परत में था, इंग्लिश में लेयर बोलते हैं, कितने और कितने परत में था, इस स्तरीय में था। तो आप लोग को बता दें या फिर स्टेज भी बोल सकते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता का नगर जो था वो कितना स्टेज में था? तो आप लोग को बता दें कि दो स्टेज में था। कहाँ? दो, दो स्तरीय में था, दो स्तरीय मतलब टू स्टेज, यानी हड़प्पा सभ्यता का नगर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर, भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का विकास हुआ। भारतीय उपमहाद्वीप जो है उनका जो पहली सभ्यता था उनका विकास हुआ था कब? यानी गोदावरी के मैदान में या फिर गंगा के मैदान में, सिंधु के मैदान में, या फिर आपका ऑप्शन डी में देख लीजिए क्या है, महानदी के मैदान में। तो कौन सा मैदान में आपका जो है पहली सभ्यता का विकास हुआ था भारतीय उपमहाद्वीप में? तो राइट आंसर इसका बता दें कि सिंधु घाटी के मैदान में जो है आपका पहली सभ्यता का विकास हुआ था, इवोल्यूशन हुआ था। Right answer option number C. Next question सत्रह नंबर, हड़प्पा की बस्तियों की खुदाई की। हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा जो गांव है उनकी जो खुदाई किए थे तो किसने किए थे? Sir John Marshall, sir William Jones या फिर मॉर्टिमर व्हीलर या फिर आपका ए और सी दोनों। तो राइट आंसर बता दें कि हड़प्पा की बस्तियों की जो खुदाई किए थे वो सर जॉन मार्शल और मार्टी व्हीलर तीन यानी दोनों ने किए थे। तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ए और सी दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अठारह नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी था। यानी देखिए सिंधु घाटी जो सभ्यता है उनका मिला जुला जो राजधानी था, कैपिटल था, तो वो आपका कौन था? क्या वो मोहनजोदड़ो चन्हुदड़ो था या फिर हड़प्पा लोथल था, हड़प्पा हड़प्पा मोहनजोदड़ो था या फिर लोथल कालीबंगा। मतलब यहाँ जुड़वा राजा राजधानी बोला है, तो मोहनजोदड़ो का क्या चन्हुदड़ो था या फिर हड़प्पा का लोथल था या फिर हड़प्पा का जो है आपका मोहनजोदड़ो था या फिर आपका डी में देख लीजिए, डी में क्या है लोथल कालीबंगा। तो कौन सा जो है मिलवा यानी जुड़वा राजा राजधानी है, तो जुड़वा राजधानी आपका हड़प्पा और मोहनजोदड़ो है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों 19 नंबर आपका क्या है कि हड़प्पा का उत्खनन किया था, तो हड़प्पा का उत्खनन करने वाले कौन थे? क्या John Marshall, R D Banerjee, Dayaram Sahni या फिर एस आर राव? तो याद रखना है दोस्तों हड़प्पा का जो उत्खनन करने वाले ये थे आपका दयाराम सहनी साहब थे। कौन थे दोस्तों? हड़प्पा का उत्खनन करने वाले जो थे वो आपका दयाराम सहनी थे, उनका नाम दयाराम सहनी थे। Right answer option number C. Next question बीस नंबर, हड़प्पा सभ्यता के संभव सबसे प्रसिद्ध कलाकृति नृत्य की मुद्रा में नग्न स्त्री की एक कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई। देखिए हड़प्पा सभ्यता जब हुए उसके जो फेमस कलाकृति थे तो उनके जो नृत्य में मुद्रा में जो नग्न स्त्री प्राप्त हुए थे तो वो किससे हुए थे? तो वो आपका मोहनजोदड़ो से हुए थे। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं twenty one number. Twenty one number क्या है कि किस स्थल में कारखाने के लिए पाए जाने से मनकों को बनाए जाने की प्रक्रिया स्पष्ट हो जाती है? यानी किस स्थल के कारखाने में पाए जाने से मनकों को बनाने बनाए जाने की प्रक्रिया स्पष्ट हो जाती है? क्या राखी गढ़ी से, रोपर से, या फिर आपका चन्हुदड़ो से, या फिर धोलावीरा से? तो ये क्वेश्चन जो है हर स्टूडेंट को पता होगा कि कारखाने के पाए जाने से मनकों को जो पाए बनाए जाने की प्रक्रिया स्पष्ट हुई थी वो आपका चन्हुदड़ो से हुई थी। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर, हड़प्पा की बस्तियों से दो दो हजार से अधिक मोहरें पाई गई है, ये बनी होती है। देखिए हड़प्पा जो गांव है उसमें दो हजार मोहरें जो पा, पाई गई थी वो जो बनाई गई बनी हुई है वो किससे? क्या लोहे की, चांदी की, या फिर फिरोजा पत्थर की, या फिर सेल खरी की? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं दोस्तों कि हड़प्पा की बस्ती जो है गांव वो उसमें 2000 से अधिक जो मोहरें पाई जाती है तो वो किसकी बनी होती है? तो वो जो बनी होती है वो आपका जो है सेल खरी की बनी होती है। किसकी? सेल खरी की बनी होती है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर, निम्न किस स्थल में खांचेदार खेत के प्रमाण मिले? खांचेदार खेत जो मिले थे तो वो किस जगह में मिले थे? तो खांचेदार खेत जो मिले थे वो आपका कालीबंगा में मिले थे। कहाँ मिले थे दोस्तों? कालीबंगा में। Right answer option number C. Next question चौबीस नंबर कि हड़प्पा वासियों द्वारा कृषि फसलें थी, यानी हड़प्पा में जो रहने वाले गांव लो, लोग थे, वास यानी वासी जो थे, वो उसके जो कृषि फसल थे यानी किसान वाले जो फसलें थे, कृषि अच्छा फसलें जो थे वो कौन सा? गेहूं, जौ और तिल, या मूंगफली और चावल, गेहूं, चावल और गन्ना, या फिर गेहूं, कपास एवं गन्ना। तो राइट आंसर बता दें कि हड़प्पा में रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए जो कृषि फसल है वो आपका जो है यानी गेहूं, जौ और तिल है। राइट आंसर क्या होगा? Option number D A. Next question देखते हैं दोस्तों 25 नंबर, हड़प्पा सभ्यता में पाई गई मोहरें आमतौर पर किस प्रकार की होती थी? देखिए हड़प्पा सभ्यता में जो पाए जाने वाली जो मोहरें थी वो किस प्रकार के होते थे आमतौर से? त्रिभुजाकार, गोलाकार, चौकोर या फिर इनमें से सभी। तो राइट आंसर बता दें कि वो जो है ना आपका चौकोर होते थे। क्या होते हैं? चौकोर होते थे। Right answer option number C. Next question देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? छब्बीस नंबर, हड़प्पा निवासी पूजा करते थे। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन याद रखना है दोस्तों कि हड़प्पा निवासी जो थे वो पूजा करते थे मात्र देवी का, मात्र आत्माओं का, पौराणिक का या फिर इनमें सभी का। तो राइट आंसर बता दें कि वो जो है मात्र देवी का पूजा करते थे। राइट आंसर क्या होगा? Option number A. Next question देखते हैं सत्ताईस नंबर, हड़प्पा सभ्यता में सब साधारणतः किस देश में रखकर दफनाए जाते थे? देखिए हड़प्पा सभ्यता में जब जो लाश होती है, सब होती है, डेथ बॉडी होती है, उसको साधारणतः आमतौर पर किस दिशा में रखकर, किस दिशा में रखकर दफनाए जाते थे? देश नहीं, सॉरी देश पहले पढ़ दिए थे। देखिए दिशा है, दिशा मतलब क्या कि उनका जो है डायरेक्शन है ना वो किस दिशा में रखे जाते थे। क्या वो पूरब से पश्चिम में रखकर दफनाए जाते थे, उत्तर से पूरब में रखकर, उत्तर से दक्षिण में या फिर दक्षिण से पश्चिम में? तो आप लोग को बता दें कि हड़प्पा सभ्यता में कोई भी डेथ बॉडी यानी कोई भी डेथ करते थे ना तो उसको जो रखते थे यानी दफनाते थे तो वो आपका उत्तर से दक्षिण रख रख करके तब दफनाते थे। ठीक है दोस्तों, याद रहेगा। Right answer option number C होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर, हड़प्पा कहाँ पर स्थित है? हड़प्पा सभ्यता जो है वो कहाँ पर स्थित है? क्या वो पाकिस्तान में है, भारत में है, नेपाल में है या फिर भूटान में है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, बहुत बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि हड़प्पा कहाँ स्थित होंगे। तो लो, लॉजिक वाली क्वेश्चन है, हड़प्पा जो है वो आपका पाकिस्तान में स्थित है। कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में स्थित है। राइट आंसर क्या होगा? Option number A. Next question देखते हैं उनतीस नंबर, हड़प्पा टीले का उल्लेख सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में किसने किया? देखिए हड़प्पा टीले जो है उसका जो उल्लेख किए थे सर्वप्रथम 1826 में, तो वो किसने किए थे? क्या चार्ल्स मेसन ने, जॉन बर्टन ने, विलियम बर्टन ने या फिर सर जॉन मार्शल ने? तो राइट आंसर बता दें कि चार्ल्स मेसन साहब ने हड़प्पा टीले का उल्लेख किए थे यानी 1826 में। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। अगर ऐसे पूछ दे कि हड़प्पा टीले का उल्लेख कब हुए थे तो 1826 में हुए थे और किसने किए थे? चार्ल्स मेसन ने किए थे। याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त अवतल चक्की पर किस पुराविद ने प्रकाश डाला? देखिए हड़प्पा सभ्यता में जो प्राप्त अवतल चक्की मिले थे तो उस पर जो पुराविद प्रकाश डाले थे उनके बारे में जो है पूरी तरह से जिक्र किए थे, तो किसने? कनिंघम ने या फिर अर्नस्ट मैके ने या फिर जॉन मार्शल ने या फिर सूरज सूरज भान ने। तो राइट आंसर बता दें कि वो जो आपका अर्नेस्ट मैके साहब जो थे वही जो है आपका अवतल चक्की के ऊपर जो है पुराविद ने प्रकाश डाला। ठीक है, right answer option number B होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों इकतीस नंबर कि मोहनजोदड़ो किस सब किस भाषा का शब्द है? देखिए मोहनजोदड़ो जो भाषा यानी शब्द है वो किस भाषा का है, किस लैंग्वेज का है? क्या वो Hindi language, Sindhi language, Urdu language या फिर फारसी लैंग्वेज? तो आप लोग को पता होगा कि वो एक सिंधी लैंग्वेज का जो है वर्ड है, शब्द है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बत्तीस नंबर, पहली बार राय बहादुर दयाराम सहनी ने 1921 ईस्वी में कहाँ उत्खनन करवाया था? देखिए उत्खनन के बारे में, उत्खनन जो करवाए थे सबसे पहले तो आप लोग को याद होगा कि दयाराम सहनी ने किए थे, और कब किए थे? 1921 में किए थे। तो कहाँ पर किए थे? तो वो आपका कहाँ किए थे आप लोग को बता दें कि वो जो किए थे ना हड़प्पा में किए थे। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। इससे पहले पूछा गया था कि हड़प्पा का उत्खनन करने वाले करने वाले का नाम क्या था या फिर कार्यकर्ता कौन थे? तो आपका दयाराम सहनी आंसर बताए थे। और कब किए थे? 1921 में किए थे। ठीक है, याद रहेगा, याद रखना है दोस्तों, अगर याद नहीं है नोट करते चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी थ्री नंबर कि निम्नलिखित हिंदू देवताओं में से कौन सैंधव सभ्यता के प्रमुख देवता थे? देखिए निम्नलिखित यानी जो ऑप्शन दिया हुआ है तो उसमें हिंदू देवता जो होते हैं उसमें जो कौन सैंधव सभ्यता के प्रमुख देवता थे यानी खास देवता थे, क्या वो गणेश या फिर शिव या फिर आपका ऑप्शन सी में विष्णु, डी में वरुण। तो राइट आंसर बता दें कि वो आपका जो थे ना वो आपका शिव जो देव देवता थे वही जो है प्रमुख देवता थे। राइट आंसर क्या होगा? Option number B. Next question thirty four number, Sindhu घाटी सभ्यता किसके समकालीन नहीं मानी जाती है? देखिए सिंधु घाटी सभ्यता जो है किसके समकालीन नहीं मानी जाती है? तो आप लोग को बता दें क्या वो चीन की सभ्यता नहीं है, मिस्र की सभ्यता नहीं है, या फिर मेसोपोटामिया की सभ्यता नहीं मानी जाती है, फिर क्रीट की सभ्यता। तो राइट आंसर बता दें कि ये आपका चीन की सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता में आती है, मिस्र की सभ्यता आती है, यानी मेसोपोटामिया भी आती है, लेकिन आपका जो क्रीट की सभ्यता है वो आपका जो है यानी इसमें नहीं आती है, सिंधु घाटी सभ्यता में नहीं आती है। याद रहेगा सिंधु घाटी की सभ्यता के समकालीन कौन नहीं आता? क्रीट की सभ्यता नहीं आती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों थर्टी फाइव नंबर, बनवाली किस राज्य में स्थित है? बनवाली जो स्थित है वो किस राज्य में स्थित है? तो वो हरियाणा में स्थित है। बनवाली कहाँ स्थित है? हरियाणा में स्थित है। और लोथल कहाँ स्थित है? लोथल गुजरात में स्थित है। बताएं लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। और बनवाली जो है हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों छत्तीस नंबर, कालीबंगन किस नदी के किनारे बसा है? देखिए कालीबंगन जो है वो किस नदी के किनारे बसा है? तो आप लोग को बता दें कि कालीबंगन जो है वो आपका यानी देखिए रावी में तो नहीं, सिंधु में भी नहीं, सतलज में नहीं। इसका राइट आंसर जो होगा वो घाघर नदी। ठीक है दोस्तों, कालीबंगन किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो आपका घाघर नदी के किनारे स्थित है। Right answer option number D होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सेवन नंबर कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की है। देखिए कलकत्ता में जो है एशियाटिक यानी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना जो किए थे किसने, कनिंघम या फिर फिलिट या फिर आपका डीसी सरकार या फिर विलियम जोन्स। तो राइट आंसर बता दें कि वो विलियम जोन्स साहब जो थे वही यानी कलकत्ता में जो है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किए थे। याद रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, थर्टी एट नंबर कि हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था। हड़प्पा सभ्यता का जो प्रशासन थे वो आपका क्या थे, राजतंत्रात्मक थे, लोकतंत्रात्मक थे, नगर पालिका जैसा था या फिर गणतंत्रात्मक था। तो राइट आंसर बता दें कि हड़प्पा सभ्यता का जो प्रशासन यानी प्रशासन थे, यानी जैसे ऑफिसर लोग होते हैं ना, तो वही उसी के बारे में जिक्र हो रहा है कि हड़प्पा सभ्यता में जो ऑफिसर सब थे तो वो आपका कैसा थे, तो वो आपका जो थे ना वो आपका जो है यानी नगर पालिका जैसे था। ठीक है, याद रहेगा right answer option number C. Next question उनचालीस, सिंधु सभ्यता में गोदा गोदी बारा कहाँ से मिला? सिंधु सभ्यता में गोदी बारा के बारे में बताएं कि गोदी बारा जो है आपका मिले थे तो वो आपका लोथल में मिले थे। याद रहेगा दोस्तों, सिंधु सभ्यता में गोदी बारा कहाँ से मिले थे, तो वो आपका लोथल में मिले थे। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं चालीस नंबर, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये पहले बताएं कि मोहनजोदड़ो जो है वो आपका जो है यानी सिंधु नदी के किनारे स्थित है। शायद इससे पहले जो है आप लोग को इसका एक क्वेश्चन का मिस्टेक बताएं। ठीक है दोस्तों, कि मोहनजोदड़ो रावी बता दिए थे, उसके लिए सॉरी दोस्तों, शायद टू या थ्री नंबर में दिखा दे रहे हैं दोस्तों। देखिए आप लोग, नहीं ठीक है, देखिए <clears throat> यहाँ समझिए, सॉरी उधर हम आपको समझ समझा देते हैं। देखिए हड़प्पा जो है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे स्थित है। याद रहेगा दोस्तों, यानी हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? तो मोहनजोदड़ो आपका सिंधु नदी के किनारे स्थित है। और आपका जो सिंधु घाटी सभ्यता वो किस नदी किनारे के किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो भी सिंधु नदी के किनारे स्थित है। याद रहेगा दोस्तों, कंफ्यूज नहीं होना है। यानी शायद एक क्वेश्चन गलत बताएं तो देख लीजिएगा, गलत तो नहीं बताएं, हड़प्पा के बारे में रावी बताएं आप लोग को, ये तो पता है। मोहनजोदड़ो सिंधु होगा और हड़प्पा सभ्यता के बारे में पूछे तो वो भी याद रखना है, रावी नदी के किनारे। तो यहाँ हम लोग मोहनजोदड़ो पूछा है, सिंधु नदी राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। Next question forty one number, Harappa सभ्यता भारत के किस भाग में विकसित हुई थी? देखिए हड़प्पा सभ्यता जो है वो भारत के किस भाग में विकसित विकसित हुई थी? दक्षिण, पूर्वोत्तर, पश्चिमोत्तर या फिर मध्य भारत। तो राइट आंसर बता दें कि हड़प्पा सभ्यता जो विकसित हुए थे वो आपका पश्चिम से उत्तर में हुए थे। राइट आंसर क्या होगा, option number C. Next question देखते हैं बयालीस नंबर, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए ये भी याद रखना है लोथल, हड़प्पा, उसके बाद मोहनजोदड़ो, सिंधु घाटी, ये चार आप लोग को याद रखना है किन किन नदी के किन किन नदी में स्थित है, ये बता दिए हैं दोस्तों। तो वो लोथल जो है आपका भोगवा में स्थित है, हड़प्पा किसमें स्थित है तो फिर से बता दे रहे हैं, हड़प्पा आपका रावी में स्थित है। कहाँ स्थित है? रावी में। कमेंट में लिख दीजिएगा दोस्तों, लिखते चलिएगा याद रहेगा। हड़प्पा रावी में। और आपका मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? तो मोहनजोदड़ो जो है वो आपका यानी सिंधु घाटी में स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता किसमें स्थित है? तो सिंधु घाटी जो है वो भी सिंधु नदी के किनारे स्थित है। याद रहेगा, भूलना नहीं है दोस्तों, याद रखना है। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी, हड़प्पा जो है रावी नदी, और लोथल जो है भोगवा नदी, सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु नदी, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस नंबर कि कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? ये तो पहले बताया कि लोथल जो है वो आपका किस किनारे के स्थित है, तो लोथल जो स्थित है वो आपका भोगवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन तैंतालीस नंबर देखते हैं दोस्तों कि सिंधु सभ्यता में मोहर बनता था, सिंधु सभ्यता में मोहर किसका बनता था? क्या वो सेलखरी का, लोहा का, तांबा का, या फिर आपका डी में है क्या, इनमें सभी का? तो राइट आंसर बता दें कि सिंधु सभ्यता में जो मोहर बनता था वो आपका कॉपर तांबा का बनता था। Right answer option number C. Next question देखते हैं, सॉरी ये होगा सेलखरी होगा ना, सेलखरी होगा ना, सेलखरी में जो है आपका मोहर बना था ना, तांबा में नहीं, यानी लोहा का जो है आपको ज्ञान नहीं मिला था हड़प्पा सभ्यता में। हड़प्पा सभ्यता के निवासी को जो है लोहा का ज्ञान नहीं मिले थे, यानी लोहा का जो है उनको ज्ञान नॉलेज नहीं मिले थे। और सिंधु सभ्यता में जो है मोहर जो बने थे वो आपका सेलखरी में मिले थे। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। याद रखना है दोस्तों, भूलना नहीं है। तो चलिए दोस्तों हम लोग का क्लास यहाँ तक रहने वाला है। तो अगर देखिएगा अगर थोड़ा भी अगर कहीं मिस्टेक हुआ है तो उसके लिए सॉरी दोस्तों, वैसे कहीं पर मिस्टेक नहीं हुआ है, यहाँ लास्ट क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक हुआ तो उनके लिए सॉरी, ये इनका right answer option number A होता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जो भी स्टूडेंट को अगर क्लास अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग क्लास को जो है यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, take care, thanks for watching.